तो सभी का हार्दिक स्वागत है GANIT DARPAN चैनल पे। आज हम पढ़ रहे हैं कोण एवं कोण के प्रकार के बारे में, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्योंकि इससे संबंधित काफी प्रश्न विद्यालय स्तर पर और कंपटीशन एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो को आपको ध्यानपूर्वक देखना है, आपके एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा, ऐसा मुझे विश्वास है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कोण एवं कोण के प्रकार के बारे में। यहाँ पे सबसे पहले देख लेते हैं कि कोण होता क्या है, कि यदि दो किरणें एक ही स्थान से प्रारंभ हो जाए तो वो कोण का निर्माण करेगी। जैसे एक किरण ये हो गई और दूसरी किरण ये, तो यहाँ पे जो बनेगा यानी प्रारंभिक स्थान, यानी यहाँ से ये स्टार्ट हो रही है दोनों किरणें, ये और ये, तो यहाँ पे इन दोनों किरणों के बीच में एक कोण बनेगा। अब ये कोण है वो कई प्रकार के होते हैं अलग-अलग, उन सभी कोणों के बारे में आपको मैं एक एक करके बताऊंगा। सबसे पहले देखते हैं शून्य कोण। अब जीरो एंगल क्या होता है कि यदि कोण बनाने वाली दोनों किरणें, यानी दोनों किरणें जो मैंने बताई आपको, उनके मध्य का झुकाव है वो शून्य हो, तो ऐसे कोण को शून्य कोण कहेंगे। तो इसमें कोण बनाने की जरूरत ही नहीं है, यानी दो किरणें होगी, जैसे एक किरण ये हो गई, एक किरण, और दूसरी किरण भी इसके ऊपर है बिल्कुल, तो इनके बीच में शून्य कोण बनेगा, यानी इन किरणों के मध्य है वो झुकाव क्या है, शून्य है, तो ऐसे कोण को शून्य कोण कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट है niyun kon. niyun kon ऐसा कोण जो शून्य डिग्री से बड़ा परंतु नब्बे डिग्री से छोटा हो, niyun kon कहलाता है। यानी ऐसा कोण जो जीरो डिग्री से तो बड़ा हो और नब्बे डिग्री से छोटा हो, उसे कहेंगे niyun kon. देखते हैं niyun kon का जो डायग्राम है वो किस ढंग से बनेगा। यहाँ पे बना के बता देता हूँ आपको, इस टाइप का दिखेगा आपको niyun kon. तो जीरो डिग्री से बड़ा होना चाहिए और नब्बे डिग्री से छोटा होगा तो उसे कहेंगे niyun kon. यहाँ मैं कोण को थीटा से प्रदर्शित करूंगा, जो कि लेटिन भाषा का शब्द है, आपको ध्यान रखना है, ये थीटा है। अब थीटा का मान है, देखिए यहाँ पे थीटा का मान किस ढंग से होना चाहिए, जीरो डिग्री से बड़ा, तो ये जीरो डिग्री है और उससे बड़ा, यानी ये बड़ा का चिन्ह लगा दिया थीटा की ओर, और नब्बे डिग्री से छोटा होना चाहिए, तो छोटा का चिन्ह लगा दिया नब्बे डिग्री, थीटा है वो छोटा है किससे, नब्बे डिग्री से। कहने का अर्थ ये हुआ कि चाहे वो दो डिग्री हो, चाहे पांच डिग्री हो, चाहे साठ डिग्री हो, चाहे पैंसठ डिग्री हो, यानी कि कई एग्जाम्पल आप लिख सकते हो, जीरो डिग्री से बड़ा होना चाहिए और नब्बे डिग्री से छोटा होना चाहिए, तो ऐसे सभी कोणों को क्या कहेंगे, niyun kon. तो मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा कि niyun kon kise kahate hain. या फिर ऐसे समझ सकते हैं कि जीरो डिग्री तथा 90 डिग्री के मध्य जितने भी कोण आएंगे उन सभी कोणों को कहेंगे nyun kon। ओके, चलते हैं आगे। नेक्स्ट है समकोण। तो ये लगभग लगभग सबको पता ही होता है। समकोण कहते हैं 90 डिग्री के कोण को। तो 90 डिग्री का कोण क्या कहलाता है? समकोण। और जिसका डायग्राम बिल्कुल स्ट्रेट होता है, आपको बनाना आता होगा इस ढंग से। ये है 90 डिग्री का कोण, यहाँ पे आप नाम लिख सकते हैं ऐसे 90। ठीक है, तो सीधी सी परिभाषा इसकी कि 90 डिग्री के कोण को समकोण कहते हैं। यानी यहाँ पे जो थीटा का मान है वो क्या होना चाहिए? 90 डिग्री। तो स्पष्ट रूप से उसको कहेंगे समकोण। नेक्स्ट नेक्स्ट है अधिक कोण। तो अधिक कोण ऐसा कोण जो 90 डिग्री से तो बड़ा हो परंतु 180 डिग्री से छोटा हो, उसे कहेंगे अधिक कोण कहलाता है। राइट, ऐसा कोण जो 90 डिग्री और 180 डिग्री के मध्य बनता हो उसे कहेंगे अधिक कोण। तो परिभाषा आप ये लिख सकते हैं कि ऐसा कोण जो 90 डिग्री से बड़ा परंतु 180 डिग्री से छोटा हो अधिक कोण कहलाता है। अब यहाँ पे इसका डायग्राम अगर बनाना चाहे तो इस ढंग से बनेगा। देखिए अधिक कोण जो है वो इस ढंग से आपको दिखेगा। ठीक है, यहाँ पे जो भी बनेगा ये थीटा कोण, इसे कहेंगे अधिक कोण। तो अधिक कोण कहने का अर्थ ये हुआ कि आपके 90 डिग्री से ये थीटा का मान है वो बड़ा होना चाहिए और 180 डिग्री से छोटा होना चाहिए, 180 डिग्री से छोटा। अब चाहे वो 91 डिग्री हो, यहाँ से लगाकर 179 डिग्री तक जितने भी बीच में सब कोण आ रहे हैं वो सब क्या कहलाएंगे? अधिक कोण। तो आपको अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा कि अधिक कोण किसे कहते हैं। यानी कह सकते हैं कि 90 डिग्री तथा 180 डिग्री के मध्य जो भी कोण बनते हैं उन्हें कहते हैं अधिक कोण। चलते हैं आगे। ऋजु कोण या फिर इसका दूसरा नाम है सरल कोण, स्ट्रेट एंगल। यानी 180 डिग्री का जो कोण होता है उसको कहेंगे ऋजु कोण या फिर कहेंगे सरल कोण। तो आपको अगर पूछा जाता है कि सरल कोण किसे कहते हैं, आपको बोलना 180 डिग्री के कोण को ऋजु कोण कहते हैं या फिर उसको सरल कोण कहते हैं। तो आपको अगर इसका चित्र बनाना हो तो इस ढंग से बना सकते हैं, बिल्कुल स्ट्रेट होगा, ऐसी लाइन दिखेगी आपको 180 डिग्री का कोण। तो यहाँ पे मैं बीच में यहाँ निर्धारित कर लेता हूँ जहाँ पे हमने कोण खींचा है वो। तो यहाँ बनाना चाहे तो ऐसे बना सकते हैं 180 डिग्री का कोण, यानी 90 डिग्री के कोण को तो क्या कहेंगे समकोण, और 180 डिग्री के कोण को कहेंगे ऋजु कोण। तो यहाँ पे बिल्कुल स्पष्ट रूप से सीधा नजर आ रहा है, यानी यहाँ थीटा का जो मान है वो कितना है 180 डिग्री। चलते हैं आगे।
नेक्स्ट है वृहत कोण या फिर इसका दूसरा नाम है प्रतिवर्ती कोण। तो वृहत कोण या प्रतिवर्ती कोण किसे कहते हैं कि ऐसा कोण जो 180 डिग्री से तो बड़ा हो परंतु 360 डिग्री से छोटा हो, वृहत कोण या फिर इसे दूसरा नाम है प्रतिवर्ती कोण। तो इसका अगर डायग्राम बनाना चाहे तो आप इस ढंग से बना सकते हैं कि यहाँ से मान लो ये प्रारंभिक रेखा है और 180 से बड़ा बनाना, देखिए स्टेट है वो बिल्कुल 180 होगा, तो 180 से अपन को आगे जाना है, तो मैं इसको यहाँ तक ले लेता हूँ ये। तो यहाँ से लगाकर यहाँ तक अगर आप चांदे से मापेंगे तो आपके हो जाएगा ये थीटा कोण, और यहाँ पे स्पष्ट रूप से 180 डिग्री से बड़ा होगा और 360 डिग्री से छोटा होगा, क्योंकि एक पूरा चक्कर घूम के वापस इस यहाँ पर आऊंगा इस लाइन पे तो ये पूरा 360 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि एक बिंदु पर बनने वाले सभी कोणों का योग होता है वो 360 डिग्री होता है। यानी चारों तरफ घूम के वापस उसी बिंदु पर आने पर 360 डिग्री का कोण प्राप्त होता है। तो 180 से बड़ा थीटा का मान हो गया, यानी थीटा है वो क्या होना चाहिए, 180 से तो बड़ा, 180 डिग्री से बड़ा और 360 डिग्री से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। तो आपके थीटा है वो क्या हो जाएगा, वृहत कोण या फिर प्रतिवर्ती कोण, यानी रिफ्लेक्स एंगल। नेक्स्ट, संपूर्ण कोण किसे कहते हैं? संपूर्ण कोण का मतलब होता है 360 डिग्री का जो कोण होता है उसे कहेंगे संपूर्ण कोण। यानी एक तरह से ऐसे कह सकते हैं कि ये जो एंगल है, अब इस लाइन खींची और लाइन के ऊपर ये घूम के वापस यहाँ पर आएंगे तो ये कितने डिग्री का कोण बनेगा, 360 डिग्री। यानी अगर थीटा का मान 360 डिग्री है तो उसे कहेंगे संपूर्ण कोण। नेक्स्ट, संपूरक कोण, ये इंपॉर्टेंट है और ऐसे प्रश्न आते रहते हैं। संपूरक कोण किसे कहते हैं कि ऐसे दो कोण जिनका योग हो 180 डिग्री उसे कहेंगे संपूरक कोण। परिभाषा क्या हुई कि ऐसे दो कोण जिनका योग 180 डिग्री हो संपूरक कोण कहलाते हैं। यानी कोई भी दो कोण ऐसे हो जिनका योग अगर 180 डिग्री प्राप्त हो जाए तो उसे कहेंगे संपूरक कोण। तो थोड़ा समझते हैं इसको। देखिए जैसे एक कोण x degree है और दूसरा कोण है y degree, ठीक है। अब इन दोनों का योग है वो 180 डिग्री आएगा, तो ये जो x और y ये कोण है वो कहलाएंगे संपूरक कोण, ठीक है। अब परीक्षा में कैसे प्रश्न आता है वो थोड़ा आपको बताता हूं। आपको पूछा जाएगा कि 100 डिग्री, सॉरी, 100 डिग्री का, 100 डिग्री का संपूरक कोण क्या होगा, 100 डिग्री का संपूरक कोण। तो सिंपल सा इसका जवाब आप दे सकते हैं कि दोनों कोणों का योग है वो कितना आना चाहिए, 180, और आपको पूछा है 100 डिग्री का संपूरक कोण, तो 100 डिग्री को घटा दो 180 में से, तो क्या प्राप्त हो जाएगा, 80 डिग्री। यानी इस 100 डिग्री का संपूरक कोण होगा वो क्या हो जाएगा, 80 डिग्री। यानी जब आप दोनों को जोड़ेंगे 100 और 80 को, तो क्या प्राप्त हो जाएगा आपको, 180। तो कहने का अर्थ ये हुआ कि जो भी आपको पूछा जाता है उसको घटा दो सीधा 180 में से, तो आपको प्राप्त हो जाएगा उसका संपूरक कोण। जैसे मान लो आपको पूछा कि 120 डिग्री का संपूरक कोण क्या है, तो आप जवाब दे सकते हैं 60 डिग्री, क्योंकि 120 को घटाएंगे 180 में से तो क्या आ जाएगा, 60 डिग्री। अब दोनों को जोड़े तो क्या आ जाएगा, 180 डिग्री। यानी कुल मिला के दोनों का जवाब आपका योग आना चाहिए क्या, 180 डिग्री। तो ऐसे कोण कहलाते हैं संपूरक कोण। नेक्स्ट, नेक्स्ट है पूरक कोण। ये भी संपूरक कोण जैसा का जैसा ही है कि ऐसे दो कोण जिनका योग क्या हो, 90 डिग्री हो, कहलाएगा पूरक कोण। वहां पे संपूरक कोण में क्या हो रहा था कि ऐसे दो कोण जिनका योग क्या हो, 180 डिग्री हो, उसे कहेंगे संपूरक कोण। और पूरक कोण किसे कहते हैं, ऐसे दो कोण जिनका योग 90 डिग्री हो, पूरक कोण कहलाते हैं। या फिर ऐसे लिख सकते हैं कि दो कोणों का योग अगर समकोण के बराबर है तो ऐसे कोणों को पूरक कोण कहते हैं। आप जो भी परिभाषा आपको याद रहती है वो रख सकते हैं। अब दो कोण एग्जांपल लेता हूं यहाँ पे मैं, जैसे मान लो एक x है और एक y है, इन दोनों कोणों का योग यदि 90 डिग्री आ जाए तो उसे कहेंगे पूरक कोण। ठीक है, अब जैसे एग्जाम के अंदर आपको आ गया कि 50 डिग्री का पूरक कोण क्या है, 50 डिग्री का पूरक कोण बताइए। तो 50 डिग्री का पूरक कोण आप बता सकते हैं 40 डिग्री, क्योंकि आपको योग कितना लाना है दोनों का, इन दोनों का योग कितना आना चाहिए 90 डिग्री। ये ऐसे दो कोण जिनका योग 90 डिग्री हो क्या कहलाएगा, पूरक कोण। कुल मिला के जो भी आपको पूछा है उसको घटा दो 90 में से, तो आपको पूरक कोण प्राप्त हो जाएगा। नेक्स्ट, आसन कोण किसे कहते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। आसन कोण ऐसे दो कोण जिनका एक शीर्ष तथा एक भुजा उभयनिष्ठ एवं दोनों कोण उभयनिष्ठ भुजा के विपरीत ओर बने आसन कोण कहलाते हैं। वापस परिभाषा पढ़ रहा हूं कि ऐसे दो कोण जिनका एक तो शीर्ष और एक भुजा उभयनिष्ठ हो, यानी इसकी विशेषता ये है कि दो कोण ऐसे होने चाहिए जिनमें एक शीर्ष हो और एक भुजा उभयनिष्ठ हो। उभयनिष्ठ का क्या मतलब है अभी आपको चित्र बनाऊंगा समझ में आ जाएगा। एवं दोनों कोण उभयनिष्ठ भुजा के विपरीत ओर बनने चाहिए, यानी दोनों साइड, एक लेफ्ट हैंड साइड में बनना चाहिए एक राइट हैंड साइड में, इस तरह से विपरीत ओर बनने चाहिए, और तो उसे कहेंगे आसन कोण। यानी मैं चित्र बनाता हूं इसका तो समझ में आ जाएगा आपको।
देखिए जैसे इस टाइप से बनाते हैं, दो कोण मैंने बनाए हैं, ये यहाँ पे नाम दे देता हूं मैं ओ, ये ए, ये बी और ये सी। ठीक है, यहाँ पे कोण कौन कौन से बन रहे हैं, एक तो बन रहा है ये कोण, एक मैं डबल लाइन के द्वारा रेड से बना देता हूँ ये। अब दो कोण आपको नजर आ रहे हैं, उनकी क्या विशेषता नजर आ रही है वो वापस पढ़ते हैं। देखिए ये ऐसे दो कोण हैं जिसमें एक शीर्ष, एक शीर्ष और एक भुजा उभयनिष्ठ है। देखिए एक शीर्ष यानी दोनों कोण का निर्माण एक ही बिंदु पर हो रहा है, ओ बिंदु पर हो रहा है, दोनों कोण ओ बिंदु पर बने हुए हैं, ये कोण और ये कोण। साथ में एक भुजा उभयनिष्ठ है। उभयनिष्ठ का मतलब है कि ये ओ से लगाकर जो बी तक भुजा है वो दोनों कोणों को बनाने में सहयोग कर रही है, यानी ए ओ बी ये जो कोण बन रहा है और जो बी ओ और सी ये जो कोण बन रहा है, इन दोनों कोणों को बनाने में ये जो भुजा ओ बी है वो सहयोग कर रही है और यानी इसके सापेक्ष दोनों कोण बन रहे हैं। फिर दोनों कोण है वो उभयनिष्ठ भुजा के विपरीत ओर बनने चाहिए, यानी देखिए उभयनिष्ठ भुजा कौन सी है, ओ से लगाकर बी तक, ये भुजा उभयनिष्ठ है। अब इन भुजा के विपरीत ओर बन रहा है, एक इधर बन रहा है और एक इधर बन रहा है, राइट। तो ऐसा कोण कहलाएगा आसन्न कोण। ठीक है, तो इस ढंग से आप समझ सकते हैं कि देखिए कोण को इस ढंग से लिखते हैं, एंगल को ए ओ और बी, तथा दूसरा कोण कौन सा है, बी ओ और सी, कोण बी ओ और सी दोनों क्या है, आसन्न कोण है, आसन्न कोण। बी ओ सी क्या है, आसन्न कोण। ठीक है, अब इसके अंदर आपको यदि पूछा जाए कि जो कोण ए ओ बी और कोण ए ओ सी क्या आसन्न कोण है, तो आपका जवाब होगा नहीं, क्योंकि ये इस गुणधर्म का पालन नहीं करते। कौन कौन से कोण, देखिए मैं लिख के बताता हूं कि कोण जो ए ओ बी, एक कोण तो लिखा मैंने ए ओ और बी, यही कोण है ये। दूसरा कोण मैं लिख रहा हूं कोण ए ओ और सी, ए ओ और सी, यानी यहां से लगाकर ये पूरा कोण, ये पूरा कोण है वो, ये दोनों कोण आसन्न कोण है या नहीं, तो इसका जवाब आपको लिखना है नहीं। अब क्यों नहीं है, क्योंकि एक शीर्ष और एक भुजा उभयनिष्ठ तो है, परंतु दोनों कोण उभयनिष्ठ भुजा के विपरीत ओर नहीं बन रहे हैं, इसलिए ये आसन्न कोण नहीं है। यहाँ पे स्पष्ट रूप से है कि जो कोण ए ओ बी और ए ओ सी ये एक ही और बन रहे हैं, ये भी इधर बन रहा है और ये भी इधर बन रहा है, यानी लेफ्ट हैंड साइड में दोनों बन रहे हैं, दोनों एक दूसरे उभयनिष्ठ भुजा के विपरीत नहीं बन रहे, इसलिए ये एक आसन्न कोण नहीं है। तो समझ में आ गया होगा आपको आसन्न कोण। यदि थोड़ा बहुत कंफ्यूजन रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं इसको डिटेल में समझाने का प्रयास करूंगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट है रेखिक कोण युग्म। अब रेखिक कोण युग्म क्या है कि ऐसे दो आसन्न कोण जिनका योग क्या हो 180 डिग्री हो, रेखिक कोण कहलाएंगे। देखिए यहाँ पे आसन्न कोण होना चाहिए प्लस उनका योग क्या होना चाहिए दोनों कोणों का 180 डिग्री, तो उसे कहेंगे रेखिक कोण युग्म। ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये नाइन्थ क्लास के अंदर काफी बार उपयोग होता है। जब हम प्रमेय पढ़ते हैं तब रेखिक कोण युग्म से कई बार प्रश्नों को हम सिद्ध करते हैं। तो यहाँ पे रेखिक कोण युग्म है क्या, देखिए समझ लेते हैं इसको। रेखिक कोण युग्म यानी वही आपको स्पष्ट रूप से एक सरल कोण कैसा होगा, बिल्कुल वैसा ही नजर आएगा सरल कोण, और उनका योग है वो क्या आना चाहिए 180 डिग्री। तो चाहे कैसे भी बना सकते हैं आप ऐसा। यहाँ मैं ले लेता हूँ सभी नाम ओ ए बी और ये सी। तो यहाँ जो कोण बनेंगे दोनों, देखिए सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि ये जो दोनों कोण है वो आसन्न कोण है, ए ओ बी और बी ओ और सी। एक कोण तो ये है और ये दूसरा कोण है वो ये, डबल लाइन से शो कर देता हूँ। इन दोनों कोणों की विशेषता देखो क्या है, वापस वही कि एक शीर्ष है वो उभयनिष्ठ है, साथ में एक भुजा उभयनिष्ठ है वो भी दोनों कोणों को बनाने में सहयोग कर रही है, और साथ ही दोनों कोण है वो उभयनिष्ठ भुजा के विपरीत और बन रहे हैं, एक इधर बन रहा है एक इधर बन रहा है, यानी ये आसन्न कोण है। साथ में इन दोनों कोणों का योग जब करेंगे तो 180 आएगा, तो उसे कहेंगे रेखिक कोण युग्म। यानी कि जो यहाँ पे अगर नाम दूं मैं x, चलो x डिग्री नाम दे देता हूँ इसका, और इसका नाम दे देता हूँ y डिग्री, तो जो x degree plus y degree यानी इस कोण का और इस कोण का योग करेंगे तो आपके आएगा 180 डिग्री, तो उसे कहेंगे रेखिक कोण युग्म। ओके, तो इस ढंग से सभी कोणों के बारे में ये परिभाषा थी। आपको ये वीडियो कैसा लगा है, यदि अच्छा लगा है तो इसको लाइक जरूर करना, और इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी कंफ्यूजन है आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको वो बात समझा सकूं। थैंक्स।